Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. So friends, आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं आपके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन जो कि आपके profit Loss And Discount, जो कि कल हमने एक टॉपिक पढ़ा, बेसिक कंसेप्ट पढ़ा, जिसमें हमने Profit Loss क्या होता है, Discount क्या होता है, इन तीनों चीज़ों के बारे में, कॉस्ट प्राइस क्या होती है, सेलिंग प्राइस क्या होती है, मार्क प्राइस क्या होता है। दोस्तों अगर आपने वो लेक्चर अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी हमें VLW panchayat secretary की, मैथमेटिक्स की, उसमें हमारे और भी टॉपिक्स जो चैप्टर थे वो इंक्लूड हो चुके हैं, तो आप चेक कर सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके। और हमारे डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, ताकि पीडीएफ आपको हम शेयर कर सकें और हम आपको वीडियो का लिंक भी वहाँ पे प्रोवाइड कर सकें। तो चलिए मैं करता हूँ क्वेश्चन को स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट किए। मैं सबसे पहले आपको बताऊँगा कि जो मैंने कल होमवर्क के लिए क्वेश्चन दिए थे, पहले मैं उन पर बात करूँगा। देखिए क्वेश्चन नंबर ये भी था एक आपका, इस क्वेश्चन को आप देख सकते हो ध्यान से कि क्वेश्चन क्या कह रहा था ये कल। इसमें मैंने आपसे पूछा था क्वेश्चन में कि a man buys a cycle for fourteen hundred and sell its loss of fifteen percent, what is the selling price of the I cycle. Cycle की सेलिंग प्राइस क्या होगी। दोस्तों आप इसको किस तरह से करोगे, फार्मूले के अकॉर्डिंग करोगे या फिर ऐसे शॉर्ट ट्रिक्स करोगे। देखिए सबसे पहले आप देखिए मैन बाइस ए साइकिल कितने का, यानी कि उसने एक साइकिल को बाय किया, यानी कि कॉस्ट प्राइस आपको दे के रखी है फोर्टीन हंड्रेड। उसके बाद Loss परसेंटेज आपको दे के रखी है कितनी, fifteen hundred, sorry fifty percent. Okay, तो सीलिंग प्राइस आपको निकालना है, सिंपल सी बात है। सीलिंग प्राइस को निकालने का फार्मूला क्या होता है, सीलिंग प्राइस कैसे करोगे, Loss दिया है ना, तो आपको क्या करना है, hundred minus loss percentage divided by hundred into आपका सीपी। बस इस तरह से करना है। आप इसको माइनस करोगे तो कितना आएगा, एटी फाइव डिवाइडेड बाई हंड्रेड, और ये आपका फोर्टीन के साथ, और इसको ज़ीरो के साथ ज़ीरो कट जाएगा, फोर्टीन इसको करोगे तो इलेवन मे बी एट फाइव ज़ीरो, और ये आपका आ जाएगा फोर टाइम आपका जाएगा सोलह सत्रह और थ्री फोर्टी, तो ज़ीरो नाइन और आपका इलेवन नाइनटीन, इलेवन नाइनटीन आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो ये आपकी इसका सेलिंग प्राइस होगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो था, टू सक्सेसिव Discount के बारे में बात की थी। दस परसेंट अगर मैं बात करूँ कि सौ सौ रुपये की चीज़ है उस पर दस परसेंट Discount मिल रहा है, फिर नाइनटीन बचता है, नाइनटीन पे तीस की बात करता है तो नाइनटीन में आपका आपका कितना आ जाता है, ट्वेंटी एट, सॉरी ट्वेंटी एट नहीं आएगा, सौ है, पहले उसने दस परसेंट Discount किया, आपका नाइनटीन बचा, फिर बोलता है तीस परसेंट इस पर, तो यानी कि एटीन, एटीन आपका आया, और ये आपका दस परसेंट, यानी कि टोटल कितना हुआ ट्वेंटी एट, कितना हुआ ट्वेंटी एट।
सॉरी ट्वेंटी सेवन है ना, ट्वेंटी सेवन आएगा, एटीन ही आएगा, ट्वेंटी सेवन, और ये आपका कितना आ जाएगा थर्टी सेवन। तो थर्टी सेवन बच्चों ने कमेंट किया भी था, तो यही इसका राइट ऑप्शन है थर्टी सेवन परसेंट। चलिए मैं चलूँगा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। आप इस वीडियो को पास भी कर सकते हो, अपना आंसर मार्क भी कर सकते हो। चलिएगा क्वेश्चन को बनाइएगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको, किस तरह से आपने क्वेश्चन को हैंडल करना है। बोला कि selling price of an article आप 651, there is a loss of seven percent the cost price. CP निकालना है सर, सिंपल सी बात है, सीपी निकालना है, जल्दी से निकाल दो। किस तरह से निकालोगे, किस तरह से सीपी इसका निकालोगे, फार्मूला होता है ना इसका, मैंने कल आपको बताया भी था इसकी सीपी का फार्मूला क्या होता है, किस तरह से निकालोगे। सीपी का फार्मूला क्या था कि हम अगर हमें कॉस्ट प्राइस निकालनी है, सेलिंग प्राइस हमको गिवन होगी, Profit या Loss परसेंटेज गिवन है, तो क्या यहाँ पे Loss परसेंटेज है, कैसे निकालोगे, सेलिंग प्राइस इंटू हंड्रेड। अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखा, क्योंकि ये बेसिक चीज़ें मैंने वहाँ पे डिस्कशन की हैं, विद प्रूफ के साथ की हैं, Loss परसेंटेज, ठीक है। अब इस फार्मूले को आप यूज़ करके इस क्वेश्चन का आंसर आप मार्क कर सकते हो। सेलिंग प्राइस कितना है, सेलिंग प्राइस आपका सिक्स फिफ्टी वन और hundred divided by hundred minus आपका सेवन, तो ये आएगा आपका six five one zero zero divided by आपका नाइन्टी सिक्स। तो नाइन्टी सिक्स के साथ आप कितने टाइम करोगे इसको, सेवन टाइम करोगे तो फिफ्टी वन, तो यानी कि सेवन हंड्रेड जो इसका कॉस्ट प्राइस होगी। क्लियर है, सेवन हंड्रेड इसकी कॉस्ट प्राइस होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन चलिएगा। Milkman bought seven seventeen litres of milk for six thirty and added five litres of water. If he sells at nine per litres the his profit percentage कितनी होगी। बहुत इजी क्वेश्चन है, आप वीडियो को पास करके इसका आंसर मार्क कर सकते हो गाइस। देखिए सबसे पहले है कि उसने जो दूध खरीदा, सत्तर लीटर दूध खरीदा कितने का, छः सौ तीस का, यानी कि उसकी कॉस्ट प्राइस क्या थी सिक्स थर्टी, सत्तर लीटर। अब मैं कह सकता हूँ कि पर लीटर दूध कितने का होगा, सत्तर तो डिवाइड करो जीरो और जीरो नाइन नाइन, यानी कि नौ रुपये लीटर यूज़ किए। तो एक्स्ट्रा पानी कितना लगाया उसने, पाँच लीटर। अब ये पानी भी बिकेगा, यानी कि अब टोटल दूध कितने का हो गया, सेवेंटी फाइव का, सेवेंटी फाइव लीटर्स दूध हो गया। अब रेट उसका बढ़ा सकते हो, यानी कि फोर्टी फाइव रुपीज़ उसके बढ़ गए, और तो forty five is what percent of six thirty, कर दो इसका answer, forty five divided by six thirty into hundred, zero के साथ ज़ीरो कट जाएगा, फोर फिफ्टी को करोगे तो ये आपका आएगा सिक्सटी थ्री, तो ये आपका कितना टाइम जाएगा, फाइव सेवन, नाइन सेवन ज़ा और फिफ्टी फाइव नाइन ज़ा, ठीक है ना। तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और आपका ये फिफ्टी, ये वाला इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ये इसकी परसेंटेज है कि इसका Profit परसेंटेज इसको इतना गेन होता है। क्लियर है दोस्तों? अब मैं परसेंटेज को किस तरह से निकाल रहा हूँ, अगर आपने परसेंटेज नहीं पढ़ी है तो मैंने पहले की पढ़ाई हुई है परसेंटेज, स्टॉक असिस्टेंट वालों को बहुत ही अच्छे तरीके से ऑफलाइन स्क्रीन पढ़ाई है, आप देख सकते हो। दस हज़ार के करीब करीब बच्चे उसको देख चुके हैं, आप भी देख लो। A man bought an old typewriter, कितने का? बारह सौ का उसने एक पुराना टाइपराइटर लिया और उस पर उसने दो सौ रुपये स्पेंड कर दिया रिपेयर करने के लिए, और ही sold it for six, one thousand six hundred eighty rupees में उसको बेच दिया। बोल रहा है कि Profit परसेंटेज उसकी कितनी होगी, जल्दी से बताओ दोस्तों। Profit परसेंटेज निकालेगा फार्मूला क्या था? Profit परसेंटेज जो निकलेगी profit divided by hundred into sorry C P into hundred, यही फार्मूला था। चलो इस चीज़ को बाद में देखते हैं। अब यहाँ पे सर जो रिपेयर की कॉस्ट है इसकी, यहाँ पे एक नई चीज़ सीखेंगे। जो भी रिपेयर का आएगा ना, रिपेयर का अगर आपने पुराना लिया रिपेयर का सामान तो इस पर लगाया ना, तो यानी कि जो इसकी कॉस्ट प्राइस हुई वो कितनी होगी, बारह सौ, और जो रिपेयर कॉस्ट लगी उसकी वो कितनी लगी, दो सौ रुपया। तो ये इसी में ऐड होगी, repair cost sorry cost price में इसकी ऐड हो जाएगी, ये हो जाएगी फोर्टीन हंड्रेड, फोर्टीन हंड्रेड हो जाएगी। सीलिंग प्राइस इसका कितना है, sixteen eight zero, one thousand six hundred eighty. Hope so आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ना, ये इसकी सीलिंग प्राइस हो जाएगी। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, अब आपका सीलिंग प्राइस यहाँ पे बहुत बड़ा हो गया है, कितना बड़ा हो गया सर, टू एटी उससे बड़ा हो गया, यानी कि आपको Profit हो रहा है टू एटी का, टू एटी का Profit हो रहा है। अब आपको निकालना है Profit परसेंटेज। Profit परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, Profit डिवाइडेड बाय आपका सीपी इंटू आपका हंड्रेड। ये चीज़ मैंने कल भी बताई थी आपको। Profit परसेंटेज क्या है, Profit कितना हुआ, टू एटी का हुआ, सीपी कितना है, फोर्टीन हंड्रेड इंटू आपका हंड्रेड, टू टाइम कट जाएगा, फोर्टीन टू ज़ा, तो यानी कि ट्वेंटी परसेंट यहाँ पे इसको Profit हुआ। कितने बच्चों को क्लियर हो गया यहाँ पे, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो को आप फिर से देख सकते हो अगर आपको नहीं समझ आ रहा है। If the cost price is ninety five percent of the selling price, what is the profit percentage? Profit की परसेंट क्या होगी? इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, ये थोड़ा ऐसे Reasoning टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं इस तरह से। देखिए उसने बोला कि कॉस्ट प्राइस जो है ना वो कितनी है, नाइन्टी फाइव परसेंट है। कॉस्ट प्राइस कितनी है, नाइन्टी फाइव परसेंट है, नाइन्टी फाइव परसेंट ऑफ किसकी, S P. If suppose Selling price is hundred percent, ninety five, selling price कितना होगा, हंड्रेड परसेंट है, तो ये कॉस्ट प्राइस कितना, नाइन्टी फाइव परसेंट, यानी कि कॉस्ट प्राइस चीज़ का कीमत कितनी है, नाइन्टी फाइव रुपीज़ है, और उसको बेच कितने का रहा है, सौ रुपये का। Profit कितना हो रहा है, पाँच का, तो कितना आएगा, पाँच परसेंट ही तो आएगा। What is the profit percentage, मैंने परसेंटेज को परसेंटेज कर दिया, मैंने नंबर अज्यूम करना है तो नंबर अज्यूम कर लो, जैसे आपको करना है कर लो। जब भी ऐसे कभी नंबर दिए होते हैं ना तो मैक्सिमम आप हंड्रेड को ही परसेंटेज मानते हो। क्लियर हो गया यहाँ पे, मैक्सिमम आप इसको ही नंबर मानोगे, इस चीज़ को ही, जो हंड्रेड होता है इसी की परसेंटेज। मैंने जब परसेंटेज पढ़ाया था उसमें ये चीज़ें क्लियर कर दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो, the cost of the thirty six books is equal to the selling price of thirty books, the gain percentage is. Gain percentage कितनी होगी दोस्तों, दस क्वेश्चन है Profit and Loss के, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है कि कॉस्ट प्राइस, देखो दोस्तों कॉस्ट प्राइस यहाँ पे छत्तीस बुक्स की कितनी है, equal to the selling price, छत्तीस बुक्स लिख दो यहाँ पे, छत्तीस बुक्स, और सेलिंग प्राइस के अकॉर्डिंग लिखेंगे हम, ठीक है, सेलिंग प्राइस, ठीक है। ये एक नया कंसेप्ट यहाँ पे सीख लो। कॉस्ट प्राइस जो है थर्टी सिक्स बुक्स की वो कितना है, तीस रुपये। Cost price of thirty six book is thirty, selling price thirty books is thirty. अब आप बताओ यहाँ पे Profit हो रहा है कि Loss हो रहा है, जल्दी से बताइए, यहाँ पे Profit हो रहा है कि Loss हो रहा है। उसने बोला कि छत्तीस बुक्स थी, उनका जो पैसे मैंने पे किए थे वो तीस रुपये पे किए थे, और अब मैंने क्या किया, मैंने तीस बुक्स को तीस का बेच दिया, यानी कि मेरे पास कितनी बच गई, ये पैसे मैंने कवर कर लिए ना यहाँ पे जो मैंने दिए थे किसी को, सेलर को, तो यहाँ पे मैंने कस्टमर से रिसीव कर लिए। अब मेरे पास Profit कितना हुआ, छः, छः बुक्स मेरे पास बच गई। और आपको पता है कि Profit परसेंटेज कैसे निकालते हैं, P upon C P into hundred. करवाने की ज़रूरत नहीं है बट करवाना पड़ेगा। चलिए कितना आया, Profit परसेंटेज निकालेगा। Profit परसेंटेज निकालने के लिए क्या करेंगे, सिक्स, सिक्स क्या है Profit, यानी कि छः बुक्स आपकी ज़्यादा हैं, किससे, तीस, कॉस्ट प्राइस से।
कट कर दिया, कितने टाइम, ट्वेंटी, क्लियर है। इस तरह से ये चीज़ें आपको करनी है। Next question, cost price of one fifty sorry one five fifteen articles is same as the selling price of ten article the profit percentage. वही same question, ditto same question, मैं फिर से इस कंसेप्ट को यहाँ से फिर से आपको क्लियर करूँगा, क्योंकि मैंने ये चीज़ आपको कल नहीं करवाई थी, इसलिए आपको ये चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूँ। कॉस्ट प्राइस की बात करें, लिख दो सीपी, कॉस्ट प्राइस यानी कि पंद्रह आर्टिकल्स की, फिफ्टीन ये लिखूंगा, आर्टिकल्स की कितनी कॉस्ट प्राइस है अभी नहीं पता, पहले सीलिंग प्राइस की करेंगे। हमने सीलिंग प्राइस के अकॉर्डिंग के प्राइस जाना है। सीलिंग प्राइस टेन आर्टिकल्स का कितना है, दस रुपये है, तो इसका भी दस रुपये होगा। ये कंसेप्ट अपने माइंड में डाल दो, ये इंपॉर्टेंट है। जब भी कुछ इस तरह से क्वेश्चन आएगा, आप ऐसा नहीं करना कि cost price of fifteen articles is fifty fifteen and selling price of ten articles is fifteen, no, आपको इस तरह से करना है जैसे मैंने किया, सीलिंग प्राइस के अकॉर्डिंग पे जाना है। अब यहाँ पे बताओ कि Profit हो रहा है कि Loss हो रहा है। पंद्रह आर्टिकल मैंने खरीदे दस रुपये के, सिंपल सी बात, वही दस आर्टिकल मैंने बेच दिए दस रुपये के, तो कितना हुआ, Profit ही हो रहा है। पाँच बच गए ना मेरे पास, पाँच बच गए कितने में से, कॉस्ट प्राइस कितनी है दस इंटू सौ, कितना करोगे कट जाएगा, और ये आपका लगभग लगभग मैं बात करूँ ये इतना आएगा नहीं वैसे, हम्म, fifteen articles cost price, fifteen articles wait ten rupees, okay, ten article rupees ten, दस में पंद्रह में से दस किया पाँच, यानी कि पाँच हमारे पास आया, और Profit हमारा कितना आया, पाँच आया। डिवाइड करोगे कितने, किसके साथ, टेन के साथ, और हंड्रेड, तो वन बाई फिफ्टी आएगा, फिफ्टी परसेंटेज आ रहा है इसका। Cost price of fifteen articles same as the selling price of ten articles profit, तो फिफ्टी परसेंट इसका आंसर आ रहा है। कर देख सकते हो आप इस चीज़ को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। Selling price of five articles is the same as the cost price of the three articles. अब यहाँ पे क्वेश्चन को थोड़ी चेंजेस देखने को मिलेंगे। सेलिंग प्राइस जो है, मैंने बोला था जैसे वैसे ही करना। सेलिंग प्राइस है जो फाइव आर्टिकल्स की, वो कितना है, रेट कितना है उस same as the cost price of the three articles. ये आपका कॉस्ट प्राइस आ गया। थ्री आर्टिकल्स की अगर मैं बात करूँ कितना है, इसका भी पाँच है और इसका भी पाँच है। अब Loss की बात कर रहे हैं, Loss होगा यहाँ पे, मैं बता देता हूँ आपको। सेलिंग प्राइस पे हम कर रहे हैं इस चीज़ को। तीन आर्टिकल मैंने खरीदे पाँच रुपये के और मैंने पाँच आर्टिकल बेच दिए पाँच रुपये के, मुझे कितना Loss हुआ, दो का।
दो का Loss हुआ ना, तो ये कितना हो जाएगा, फाइव फोर चा, तो फोर्टी परसेंट Loss हुआ मुझे यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the cost price of fifteen tables equal to the selling price of twenty table, the loss percentage is. ये आपके लिए होमवर्क है, इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। ये सेम क्वेश्चन आ गया, कुछ नहीं करना है इसमें, जैसे मैंने बोला उसी तरह से करना है। Cost price of eighteen articles is equal to the selling price of fifteen article, तो गेन परसेंटेज क्या होगी? वही सेम चीज़ यहाँ पे बात कर रहा है, कॉस्ट प्राइस सीपी की बात कर रहा है, सीपी आपका एटीन आर्टिकल्स का कितना रेट, रुक जाओ, एसपी पंद्रह आर्टिकल कितना, पंद्रह, और ये इसका भी पंद्रह, कितना ज़्यादा है, तीन, तीन ज़्यादा है, Profit बढ़ गया, कितने हो जाएगा पंद्रह, और इसको कर दो हंड्रेड के साथ, कितना हो जाएगा ये तीन सौ और दूने, यानी कि ट्वेंटी परसेंट का इसमें गेन हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। मैंने सोचा था ये क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दूंगा, बट मैंने आपको ऑलरेडी होमवर्क के लिए क्वेश्चन दे दिया है। अब मैं ज़्यादा नहीं दूंगा क्योंकि बच्चे बिल्कुल भी आंसर नहीं करते हैं। A person sells four hundred mangoes at the cost price of three twenty mangoes, इस कॉस्ट के तहत उसको बेच देता है। परसेंट Loss परसेंटेज बताइएगा। सपोज करो यार कि चार सौ आम है, उसने तीन सौ बीस के इसके हिसाब से उसको बेच दिया, Loss कितने मैंगो का हुआ, एट्टी का, ठीक है ना। अब फिर से बात करते हैं कि कॉस्ट प्राइस कितना था, थ्री ट्वेंटी, थ्री ट्वेंटी मैंगोस हैं, वेट थ्री ट्वेंटी है, ठीक है। सीपी कितना है, कॉस्ट प्राइस कितनी है, थ्री ट्वेंटी मैंगोस। एसपी कितना बेचा, चार सौ बेचा, किस रेट पे, चार सौ पे ही, और ये चार सौ के थे। अब समझ आई, उसने बोला कि उस तीन सौ बी चार सौ मैंगो उसने बेचा, पर किस रेट पे, तीन सौ बीस मैंगो की रेंज पे। अब क्लियर हो गया कि तीन सौ बीस जो मैंगो थे वो कितने के थे, चार सौ रुपये के थे, पर मैंने चार सौ मैंगो बेच दिए चार सौ के। अब बताओ यहाँ पे Loss परसेंटेज क्या होगी, कितना Loss हो रहा है यहाँ पे, एट्टी का, एट्टी डिवाइडेड बाई फोर हंड्रेड और आपका हंड्रेड, और ये आपका कट भी जाएगा, ये ईजिली ज़ीरो डबल ज़ीरो कट जाएगा, और ये आपका टू के साथ, यानी कि ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पे Loss देखने को मिल रहा है, Loss ऑफ ट्वेंटी परसेंट। दोस्तों ये चीज़ें होप सो आपको क्लियर हो चुकी होंगी कि किस तरह से मैं क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। Apply to a bill for thousand. So दोस्तों यहाँ पे हमारा profit and Loss जो था क्वेश्चन वो ख़त्म होते हैं। अब चलें हम Discount की तरफ।
Apply to a bill for thousand, sorry one lakh not thousand, the difference between the discount forty percent and the two successive discount thirty six percent and four percent. बताइएगा किस क्वेश्चन को किस तरह से करना है। अगर आपको नहीं पता तो क्वेश्चन को ध्यान से, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर नहीं पता चलेगा तो वीडियो को आप दोबारा से देखिएगा। बिल फॉर थाउजेंड, एक बिल है वन लाख का, मेरे से फिर से थाउजेंड बोला जा रहा है। उसने बोला कि फोर्टी परसेंट इसका और ये टू सक्सेसिव जो डिस्काउंट है इनका डिफरेंस आपने उसका रेट बताना है। किस तरह से बताओगे? सबसे पहले आपको आप जो टू सक्सेसिव डिस्काउंट किस तरह से निकलते हैं, थर्टी सिक्स निकालो। थर्टी सिक्स निकालना है तो यानी कि छत्तीस हज़ार, फिर उसका चार परसेंट निकालना है, चार परसेंट कितना होगा, सिक्सटी फोर थाउजेंड, छः सौ चालीस, छः सौ चालीस, बारह सौ अस्सी, इसको ऐड कर लो इसमें, three seven two eight zero, three seven two eight zero, यानी कि ये ऐसा आएगा नहीं, एक मिनट, मैंने बोला कि इसका थर्टी सिक्स यानी कि थर्टी सिक्स परसेंट कितना होगा इसका, थर्टी सिक्स थाउजेंड है ना, सिक्सटी फाइव और सिक्सटी फोर आपका रह गया, चौंसठ हज़ार आपका रह गया। और इसमें से आपका चार परसेंट निकालना है, दस परसेंट आपका छः सिक्स, सिक्स थाउजेंड फोर हंड्रेड होगा और आपका एक परसेंट आपका छः सौ चालीस, छः सौ चालीस होगा। और छः सौ चालीस को आपने कितने टाइम करना है, चार टाइम करना है। ज़ीरो का सिक्स और वन, चौबीस और two five, two five six zero, zero six five eight और आपका थ्री, यानी कि थ्री एट पॉइंट फाइव सिक्स। इसकी जो इक्विवेलेंट रेशियो होगी वो किसके इक्वल होगी, three eight point five six. Difference पूछा था इसके अकॉर्डिंग कितना आएगा, forty minus thirty eight point five six, how much, one point four four ये होगा। तो देख लो इसको मल्टीप्लाई कर लो आप थाउजेंड के साथ, तो आपका आ जाएगा ये वाला आंसर। इस तरह से इसको करना था, ऐसे क्वेश्चन आएंगे इसी तरह से करोगे। Difference between a single discount thirty percent on इस पर, two successive discount twenty percent and ten percent on the same discount. किस तरह से करोगे, इस क्वेश्चन को भी इस तरह से करना है। तीस परसेंट की बात कर रहे हैं ना, तीस परसेंट किस पे, इस पे निकालना, फिलहाल अभी निकालना नहीं है, पहले आप इन चीज़ों को सॉल्व करोगे। ट्वेंटी परसेंट इसका निकालो यानी कि एक सौ दस, फिर दस परसेंट निकालो कितना बचा, एक सौ दस इसमें से निकाल देते हो तो आपका फोर फोर्टी बचता है।
दस percent forty four, forty four, तो how much, four five और वन फोर, तो ये आपका वन फाइव फोर कितने, किस परसेंटेज के इक्वल होगा, one five four into hundred divided by आपका ये वाला कट जाएगा, one five four zero divided by fifty five, fifty five two two ज़ा वन टेन, और आपका कितना आएगा ये फोर फोर ज़ीरो, ठीक है। कितने टाइम करोगे इसको, ये आपका जाएगा eight time twenty eight, twenty eight percent, यानी कि ट्वेंटी एट परसेंट के इक्विवेलेंट होगी ये आपके तो टू सक्सेसिव डिस्काउंट। ओके, अब यहाँ पे बात करेंगे डिफरेंस की, कितना हमारा इन दोनों का कितना आया, कितना डिस्काउंट हमारा आया, ट्वेंटी एट परसेंटेज आया, जब भी मैंने आपको बताया ट्वेंटी एट परसेंट निकल के आया, बट ये किसके इक्विवेलेंट होगा, थर्टी परसेंट के, किसके होगा, थर्टी परसेंट इन दोनों का इसके इक्विवेलेंट आया। अगर हम सम की बात करें, इनका सम थर्टी परसेंट होता है, पर डिफरेंस इसमें से निकालना है, कितना आया, two percent, two percent of what, five five zero, दस, दस परसेंट फिफ्टी फाइव, एक परसेंट फाइव फाइव फाइव, तो टू परसेंट इलेवन, तो right option is B. Mark price, mark price क्या होता है, कल मैंने टर्म समझाई थी, अब आ रही है ना काम में। कल के बहुत कम बच्चों ने लेक्चर देखा, मैं आपको बता दूं बहुत ही ज़्यादा कम बच्चों ने लेक्चर देखे, बहुत कम बच्चों ने लेक्चर देखा। दोस्तों Profit Loss और Discount का अगर आपको डर ख़त्म करना है ना, तो लेक्चर नंबर वन देखो, फोर्टी मिनट्स का लेक्चर हुआ है कल का, उसको देख लो, फिर आपके ये सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ये मार्क प्राइस क्या होता है, ऐसे क्वेश्चन समझ नहीं आएगा सर, पता नहीं क्या कौन से फार्मूले कहाँ से यूज़ करें, नहीं पता चलता है। तो, तो मार्क प्राइस यानी कि एम आर पी किसी चीज़ की वॉच की कितनी है, एट हंड्रेड है। शॉपकीपर ने दो डिस्काउंट दिए, वो भी डिस्काउंट दिए सक्सेस, इसमें आपको ट्रिक बताऊंगा करने की। And sales the watch at six one five, इसमें इसमें भेज दी। If the first discount is ten percent the second discount is what. दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देखिएगा, मैं यहाँ पे डिस्काउंट को निकालने की बात करेंगे, ओवरऑल डिस्काउंट की जो इक्विवेलेंट होगा, यानी कि मान लीजिए ये आपका टेन परसेंट है और ये आपका एक्स परसेंट है, इन दोनों डिस्काउंट के इक्विवेलेंट जो परसेंटेज आएगी वो उसको मैं निकालूंगा। चलिए निकालेंगे, इक्विवेलेंट कैसे कहते हैं ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो यानी कि कॉस्ट प्राइस उसकी कितनी हुई, एक minute, and sales sorry selling price कितनी हुई, six one five one two. और डिस्काउंट निकालने का फार्मूला पता ही आपको, M R P minus S P कितना हो गया आपका, आ, आपका चला जाएगा सर ये सिक्स वन टू, टेन में से एट और आपका नाइन टू एट, Eight one, one eighty eight. Discount कितना का मिला? वन एटी एट का। One eighty eight is what percent of eight hundred. तो यानी को पता है कि Discount परसेंटेज कैसे निकालते हैं, ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, बार बार बताना अच्छा नहीं लगता। Discount परसेंटेज कैसे निकालते हैं? Discount परसेंटेज निकालते हैं Discount अपॉन आपका एमपी या एमआरपी इंटू हंड्रेड। करो सर इसको, फिर कैसे करोगे? कितना आया? One eighty eight, eight hundred, zero के साथ जीरो कट गया, one eight eight divided by eight, eight two ज़ा सिक्सटीन और टू एट, एट फोर ज़ा एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर और चार फिर से बच गया और फाइव। टेन परसेंट और एक्स परसेंट इन दोनों का जो होगा इक्वल कितना होगा? ट्वेंटी थ्री परसेंट होगा, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव। अब आपको एक चीज़ यहाँ पे ट्रिक आपको पता चली, जब भी मैंने आपको बोला दस परसेंट और दूसरा है ट्वेंटी परसेंट, इन दोनों का जो सम होता है वो होता है थर्टी। जब मैं आपको बोलता हूँ इन दोनों Discount को इक्विवेलेंट करो किसी Discount के साथ, टोटल Discount के साथ, तो कितना आता है वो सर? कभी कभी वो ट्वेंटी एट आता है, कभी कभी वो ट्वेंटी सेवन, यानी कि ट्वेंटी फाइव के ऊपर रहता है और थर्टी के बिलो रहता है। तो अब आपको क्या लगता है कि यहाँ पे क्या चीज़ सीख पाए हो आप? ये ट्वेंटी के ऊपर है और ये ट्वेंटी फाइव के बिलो है, कहने का मतलब इसमें हमें कितना जोड़ना पड़ेगा? Fifty percent. तो फिफ्टी परसेंट को आप जोड़ते हो तब आपका ये इक्विवेलेंट हो जाता है। ये मेरी ट्रिक थी, इसके तो अकॉर्डिंग कर सकते हो। बाकी आप ऑप्शन के साथ भी खेल सकते हो, ठीक है, ऑप्शन के साथ भी आप खेल सकते हो। और मैं फिर से करके दिखा देता हूँ, प्रूफ करके दिखाऊंगा। सिक्स सॉरी एट हंड्रेड, इसमें से मैंने लिया दस परसेंट, एटी लिया तो बचा मेरा सेवन टू परसेंट। फिर मैंने बोला मुझे पंद्रह परसेंट और लेना है, दस परसेंट मेरा सेवन टू सेवेंटी टू और पाँच परसेंट मेरा कितना हुआ छत्तीस और एक सौ आठ, एक सौ आठ और एटी कितना हुआ वन एटी एट। हो गया ना इक्वल? इक्वल हुआ कि नहीं हुआ? हो गया sir. Shopkeeper marks his goods twenty percent above for cost price but allows three thirty percent discount for cash, his net loss. उसका नेट Loss हो गया दोस्तों। किस तरह से उसने क्या किया कि चलो मान लिया चीज़ कितने की थी, आ, चलो कॉस्ट प्राइस थी सौ रुपये की थी। अज्यूम करो, जब परसेंटेज में ऐसे होता है तो अज्यूम सौ ही करना होता है। उसने क्या किया, बीस परसेंट उस पर क्या किया, बोला कि मैंने इसको बेचूंगा एक सौ बीस की, यानी कि उसने बीस परसेंट बढ़ा दिया। किस पे? कॉस्ट प्राइस पे। कॉस्ट प्राइस मेरी सौ रुपया थी, अब मैं इसको बेचूंगा क्योंकि सौ का बीस परसेंट बीस ही होता है, तो एक सौ बीस की बेचूंगा। फिर आया कोई कस्टमर दुकान पे ख़रीदने के लिए, तो यार मेरा कोई रिलेटिव था, मैंने उसको क्या बोला, यार तू थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे दे मेरे को इस पर। मैंने इसको, सॉरी, उसने बोला थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे दो मेरे को, मैंने उसको थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे दिया है। अब उस किस पे दिया मैंने, इस पे दिया थर्टी परसेंट। किस पे डिस्काउंट दिया, वन ट्वेंटी पे दिया। वन ट्वेंटी पे मैंने जब इसको थर्टी परसेंट डिस्काउंट दिया तो कितना आएगा मेरा, थर्टी सिक्स रुपये का मैंने इसको डिस्काउंट दे दिया। अब बोल रहा है कि his net loss, net loss बताना है इसको, किस में से, कॉस्ट प्राइस से, नॉट कि सेलिंग प्राइस से। सेलिंग प्राइस तो हमारे से डिसाइड्स होती है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और देखनी है आपने, क्या चीज़ सर, ये चीज़ देखनी है कि एटी सिक्स, अब किस में से निकालोगे, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स आपको निकालना वन ट्वेंटी से, वन ट्वेंटी में से थर्टी सिक्स, टेन में से सिक्स का फोर और आपका बारह से तीन किया एट, तो यानी कि एट्टी फोर रुपये का जो आपका कॉस्ट प्राइस आपने लाई कितने की थी, सौ रुपये की थी, देनी कितनी पड़ेगी, एट्टी फोर की। डिस्काउंट किस पे दिया, वन ट्वेंटी पे। कितने का Loss हुआ, सोलह रुपये का, तो सोलह कितना, सोलह परसेंट। क्लियर है। ये लास्ट क्वेश्चन है हमारा। Mark price of a laptop is twelve thousand, clearance sales it's sold at the discount पंद्रह percent, incurring loss four percent, what is the cost price of the laptop. Cost price बतानी है लैपटॉप की। ये इसमें आपका एक फार्मूला यूज़ होगा जो कि मैंने आपको कल बताया था, ठीक है। जब आपको Loss परसेंटेज दी जाती है तो फार्मूला क्या यूज़ होता है, S P into hundred, hundred minus loss percentage. Okay, अब आपका एस पी कितना है यहाँ पे, सेलिंग प्राइस कितना है पहले निकालना पड़ेगा। मार्क प्राइस लैपटॉप एम आर पी कितनी है, एम आर पी कितनी है आपकी ट्वेल्व थाउजेंड है। डिस्काउंट कितना दिया उस पर, पहले पंद्रह परसेंट देता है, पंद्रह परसेंट दिया उस पर, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट कितना आएगा, अठारह सौ। फिर उसके बाद दिया चार परसेंट, चार परसेंट, ठीक है ठीक है समझ गया। देखिए चार परसेंट इसमें टू सक्सेसिव डिस्काउंट नहीं दिए हैं, चार परसेंट का उसको Loss होता है, ये वाला डिस्काउंट देखिए उसको। चलो यार डिस्काउंट कितना दिया इसने, यानी कि टोटल कितना होगा हुआ ये सर, ये हो गया आपका दस हज़ार दो सौ का। सेलिंग प्राइस कितनी आई इसकी, दस हज़ार दो सौ। हमारे पास सेलिंग प्राइस भी है, Profit Loss परसेंटेज भी है। अब मैं इसको इसका कॉस्ट प्राइस निकाल सकता हूँ। सीपी निकालने के लिए फार्मूला, सेलिंग प्राइस कितना था, ten thousand two hundred into hundred divided by hundred minus loss percentage four, और ये आपका आएगा One zero two zero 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 four था तो नाइन्टी सिक्स के साथ कर दोगे वन टाइम और ये आपका जाएगा, इसको डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, नाइन्टी सिक्स। इसको आप डिवाइड करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर आप जो भी आएगा मुझे खुद भी नहीं पता चल रहा है, आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। One zero two zero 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 divided by ninety six के साथ करोगे तो वन के साथ तो जाएगा, डिवाइड करोगे तो थोड़ी लेंथी कैलकुलेशन है, कर लेते हैं इसको अगर करना चाहे तो। Two zero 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 नहीं होगा तो इसको कैलकुलेटर के साथ इसका आंसर मार्क कीजिएगा नाइन्टी सिक्स, ठीक है, वन के टाइम। और उसके बाद आपका आया तो इसका आंसर मार्क करोगे और जब इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका ये आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। आपको अगर लगता है तो दोस्तों ये थे हमारे फिफ्टीन क्वेश्चन, जिसमें से मैंने एक क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दिया है, ठीक है, उसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो होप सो आज का यह लेक्चर आपको अच्छा लगा, अच्छा लगा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मैंने आपकी डिमांड पे ये लेक्चर लाए क्योंकि बच्चों को बेसिक कंसेप्ट भी ऐसे ही चलेगा, आगे भी दो दो लेक्चर में हमारे टॉपिक जो आपके अर्थमेटिक्स हैं उनको कवर करेंगे, ज्योमेट्री का ऑन टाइम देखेंगे, अगर चीज़ें कवर हो सकी तो ज़रूर करवाएंगे। बट मैथ में हर एक बच्चा मतलब कि आठ से नौ स्कोर तो इसमें से करेगा ही करेगा, सात मार्क्स। अगर ज्योमेट्री पढ़ लोगे तो टेन प्लस तो कर ही के ही आओगे, ठीक है। बाकी आपने इन चीज़ों को लॉस नहीं करना है, जितना आपको डिफिकल्ट लग रहा है इतना कुछ है ही नहीं है, बस आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। इसलिए मैं आपको सी जी एल बेस्ड क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा रहा हूँ ताकि आपका अच्छे से प्रैक्टिस हो सके, आप अच्छे से तैयारी कर सको और अच्छे से मार्क्स ले सको और आप अपनी सिलेक्शन भी ले सको, ठीक है गाइस। अगर किसी को नोट्स चाहिए होंगे वो मुझे कंफर्म मुझे मैसेज करिए, मैं टेलीग्राम को ज्वाइन करके आप वहाँ पे मैसेज भी कर सकते हो क्योंकि हमने अलाउ किया है मैसेज वहाँ पे डिस्कशन ग्रुप में, वहाँ पे बच्चे मैसेज कर सकते हैं, तो आप वहाँ से नोट्स हमसे डिमांड कर सकते हो। मैं पूरी यहाँ पे क्वेश्चन के साथ अपने नोट्स के साथ आपको पूरा ये सेम सिलेबस जो टॉपिक है वो पूरा प्रोवाइड कर दूंगा। So okay guys, bye bye and take care and God bless you to all of you.